संपूर्ण स्वास्थे का विज्ञान एवं दर्शन आईरवेद आईए आज हम चर्चा करने वाले हैं पंच कोश की विश्यक पसे देखा जाये तो यह विश्यक योग का है योग में यह जो चक्र हैं कोश हैं या बाकी योग क्रियाएं हैं मुद्राएं हैं इनका वर्णन योग के माध्यम से जदा किया जाता है परन्तु आईएरवेद में भी इसका वर्णन है आयरुवेद में इसलिए वर्णन है क्योंकि यह अभी स्वास्ति से सम्मंदिती ही चर्चा है बात है तो आज हम जरूरी होने की उज़से इसकी चर्चा करेंगे और मैं बहुत अच्छे सरल सब्दों मैं आपको समझाने का प्रयास करूँगा क्योंकि योग और आयरुवेद के अनुसार देखें तो यह जो मानव शरीर है यह इस्वर की द्वारा जो बनाई गई एक अनुपम अध्भूत रचना है यह मानव देह को जो है इसको अध्भूत विशीष माना गया है और इसलिए भारती जो हमारी जो अध्यात्म विद्या है उपनिश्यद आली जो ग्रंध है उनके अंदर शरीक अंता करण हुआ उनकी क्रियाओं का बहुत बहुत ही सुक्ष्मता के साथ में वनन किया गया है और वनन करते हुए इन से परे आत्मा की सत्ता की अनुभूति के लिए पंचकोष का विवेशन किया गया है जैसे हमने हमने बात की आत्मा की हमने बात की मन की बात की मन को पहचानना हो आत्मा को जानना हो तो हम क्या करें तो ये पंचकोष भी इसके साधन है यहने कि पहचानना है, जानना है मन के क्रियाओं को, समझना है इंद्रियों को, पाना है आत्मा को, राप्त होना है मुक्ष को, इसके लिए साधन है, इन साधनों को हम अरिशी लोग अलग अलग तरह से समझाने के लिए, अलग अलग तरह से इसकी व्याख्या, इसका वर्णन और इसकी जो है ना इसके स्वरूप को बनाया है उन्होंने वो सरलता से जो आपके अंदर यहां प्रविष्ट हो जाए सरलता से हम लोग समझ सकें जो मानव हैं वो समझ सकें क्योंकि हमारे पास अल्प जियान है उस अल्प जियान में भी समय का अभाब है समय का अभाब में कहीं ने कहीं हमारी रूची भी नहीं है, रूची भी बंती नहीं, क्या करेंगी, इस तरह के ये भीशय हैं, चलो ना तुम थोड़े दिर का समय एक टीवी में बैठे हैं, एर रोचक के चीज देखो ना मनों ने देखो, पिक्चर देखो, टीवी में दूसरे इस तरह के हो गया, आईरवेद, ये हम को अपने आप को जनाने के लिए कहता है, जब हम अपने को जानेंगे, तो हम दूसरी की चिंता करेंगे, यदि हम अपने को नहीं जानेंगे, तो हम किसी के लिए भी परवाह करने वाले नहीं हो सकते हैं, जो अपने को जानते हैं, वो दूसरी क परवाह करते हैं, और अपने को जानने का साधन योग और आईरुवित के अतिरिक्त और कहीं भी दुनिया में नहीं है। हमम्क्त नहीं है तो मुक्त होना है तो क्या करना पड़ेगा हमको आत्मदर्शन की प्राप्ति करने होगा आत्मसाख्शात कार करना हुगा नंदिर कोशिध गुरुद्वारे और ना जाने कहां कहां पर तीर्थ और अलग-अलग स्थानों पर अलग अलग जगों पर हम जाते रहते हैं, क्या आत्मसाक्षातकार उससे हो जाएगा, मुझे तो लगता है कि वहाँ जाने से होता, तो वहाँ जाकर कि जब आते हैं, तो मन में कोई ज़्यादा परिवर्थन आता नहीं, यहाँ जाने से हमको ऐसा लगे कि हाँ, अंदर जो उसका लक्षे है वहाँ आत्मसाक्षातकार तक, आत्मसाक्षातकार ही है, तो वहाँ पहुंचने के लिए हमें, रिष्यों ने कि बाहर की दूनिया में मद भटको, अपने शरीर के अंदर जहांको, उस शरीर के अंदर जो पंचकोष, जो हैं, उसको समझो, और इन आव यह आत्मा है, इनका ठीक बोध होने से ही वित्ती शरीर को भी ठीक रख सकता है, अपने कर्मों को भी ठीक रख सकता है, अपने आशण, व्यभार और विचार को भी ठीक कर सकता है, जब सारी चीजने ठीक हो गई, तो मन में संतुष्टी होगी, जीवन में सुख होगा, और शरीर के अंदर रोग मुक्त हो करके संसार के सभी जो है उत्तम कर्म को करता हुआ उपरमात्मा को भी पास सकेगा कितना सरल सिध्धांत कितना सरल उपाये इस सरलता को छोड़ करके हमने इसके लिए बड़े-बड़े कठिन मार्गों का चैन किया है तो आईए आज मैं यह प् प्रयास है स्वास्ति विज्ञान का इसके दर्शन का जो हम इसकी जो हम चर्चा कर रहे हैं इसका यही प्रयोजन है कि हम किस तरह से अपने को पहिचान करके आनंद में रह सकते हैं रोग मुक्त हो सकते हैं कि रोग मुक्त होने का भी एक ही प्रयोजन है जिससे कि हमको जाया है योग और आयर्वेत के आने ग्रंथ जिसके बहुत सारे उधारण है यह आप हमारे दर्शनों को पढ़िए दारा सिक्वा जैसा जो तो इसलामिक विक्ति भी हमारे उपनिशादों को पढ़ करके इतना प्रभावित हो जाता है कि वो अपने उपनिशादों को उसने आरव इमें अनुबाद करता हैं तो मैं यह कहना चाहता हुम कि आप ग्न के लिए रास्ता मत मोड़िये आपके संप्रदाय के साफ से, आपके मत के साफ से, आपके पंत के साफ से, जो सिखाते हैं, वस्तोता वो ग्यान हो ख्षमा करिएगा जरूरे नहीं है, ग्यान तो अपने बुद्धी के कपाट को खोलिए, अपने ग्यान के चक्षू से देखना शुरू करिए, जब आपके च प्रयास करिए इसके लिए जैसे मैंने कहा कि पंचकोष का संबंद वैसा देखा जाए तो आयरुवेद से सीधा संबंद तो नहीं है परन्तु योग में इसको बहुत महत्पुण माना है इसलिए हमने इसको शरी विज्ञान के साथ में क्योंकि यह सरी विज्ञान से संबंद पंचकोषों की चर्चा कर रहे है यानि आपने योग के अंतरगत पंचकोषों की चर्चा जरूर सुनी होगी पर आज हम आयरुवेद के अंतरगत इसकी चर्चा कर रहे है पहली बात है कि जो अन्यमय कोष्ण है अन्यमय कोष्ण जो है यह जो यह बहुतिक जो स्थूल दे यहां से शक्ति आती है उसको कहा जाता है प्राणमय कोश तो वहां तीसरा होता है जिसको हम बोलते हैं मनमय कोश इसमें संयम से सकल इंद्रिया और उसकी शक्तियों का बोध होता है मन की विशे में हमने बहुत सारी बात की पंच पंचक में भी हमने मन और बुद्धि की बात करी तो वहां तीसरा है हमेरा मनमय कोश चौथा है जिसकी मैं बात करना चाहता हूँ विज्ञानमय कोश जो नेड़े करने की जो शक्ति है क्षमता है वो विज्ञानमय कोश के अंतरगत कहा गया है पांच वाँ हैं जिसको हम कहते हैं आननमय कोश इसके अंदर संपूर्ण जो तत्त का जो यथार्थ वोद का जियान हो जाता है यह नहीं जब आत्मा साक्षात कारण हो जाता है उसको इन पंच कोशों का अपना विशेश महत्व है ध्यान रखिएगा जाहे साधना की बात हो ध्यान की बात हो तो इसमें उचित अहार वियार के द्वारा योग के द्वारा एक जो है अपना साधक इने इस थुल देह से वो और शुक्ष्मता की और बढ़ता है तो आपको भी सुक्ष्मता की और जाना जरूरी है इसलिए नहीं कि आपको परमात्मा को पाना है इसलिए कि कम से कम शरील को तो आपको ठीक रखना है अच्छी वाते दिया पर्मात्मा को पाना चाहते हैं तो नहीं तो देह को ठीक रखने के लिए आपको और सुक्ष्मता की और अग्रसरित होना है इसलिए कहा भी है कि देहाद अभ्यंतरह प्राणह प्राणाद अभ्यंतरम्मनह ततह करता ततो भोकता भुहा सेयं परंपरा ये पंच दशिका है ये पंच कोश विवेक के अंदर ये वर्णन किया गया है इस थूल शरीर रूप अन्नमय कोश से प्राणमय कोश सुक्षम है ये इस थूल रूप जो शरीर है वो अन्नमय कोश है अन्नमय कोश सुक्षम है प्राणमय से जो है सुक्षम मनमय कोश है और उससे जो सुक्षम है मनमय कोश से भी विज्ञानमय है और विज्ञानमय से सुक् कोश्म कोश्म का यह जो समोह है ना इस समोह को ही गुहा शब्द कहा गया है गुहा शब्द में कहा कि गुहा का आर्थ है जहां आत्मा का निवास होता है यहीं कि जो शरीर का जो सबसे सुक्ष्म भाग है जो गुहा है उसके अंदर आत्मा का निवास माना गया है तो हम क्या क जो विक्ति जो होता है ना ध्यान साधना करता है, योग करता है, करते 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 हैं, वो स्थूल देह जो यहां अन्न में कोश है, उससे सुक्ष्मता के और गती करने लगता है, वो ध्यान करने से, जब बैठते हैं आप तब स्थूल देह का भान नहीं होता है, जब जब करता रहता है व और कि कारू से रहत होता जाता है इसे तरह से वह उत्तर उत्तर कोसी को सब्सक्राइब करता है उसे lat भग्यास का इसलूदु य Charles जोसे इसलिए मेजिटेशन ध्यान इसकी बड़ी महत्था बताई गई है ध्यान के साथ में हमको ध्यान तो बैठ करके होता है पर कारिय बाहर प्रवित होने से होता है जो बाहर के कारिय उल्जे हुए होंगे तो कितना भी ध्यान करो मन सुल्जेगा नहीं इसलिए बाहर की कर्मों को ठेक करो फिर ध्यान करो तो सब कुछ सुल्जा हुआ नजर जिससे विक्ति के शारिक रोगों, मानसिक विकारों तभी तो बचोगे, जब बचोगे तो मनिश्य का जीवन के लक्ष प्राप्त कर सकोगे, आपको कुछ भी करना है तो अच्छे काम करना हो या बलसाली बनकर के ही, निरोग बनकर के आप कर पाएंगे, तो इसलिए कहा कि उ दिव्य उर्जा का केंद्र है, और उस दिव्य उर्जा और शक्ति के दबारे ये सब कुछ संचालित है, और जो विक्ति उसको जान लेता है, तो फिर उसको कुछ भी जानना शेष नहीं रहता है, ये उपनिश्यतु का अंदर बड़ा है वड़न है, इसलिए कहा कि वही सत है, वही अनन्द है और कहां वही ब्रह्म है, उसी ब्रह्म से ही सब कुछ बना है, आका, शाका से वायू, वायू से अग्ने, अग्ने से जल, जल से पृतिवी, पृतिवी से ओशधियां, ओशधियों से अन्न, अन्न से वीर्य, वीर्य से यहा पुरुष अर्थातिय शरीर बना है, इस प्रकार यहां स्थूल शरीर ही अन्यमए कोश है, यानि ब्रह्मा से सारी चीजें प्रारंब होती है, स्थूल देह में वो समाप्त हो जाती है, और स्थूल देह के द्वारा ही फिर हम ब्रह्मा के तक पहुंचने का प्रयास करते हैं, ये कड़ी जुड़ जाती है इनि ब्रह्म से देह देह से ब्रह्म तक की है यात्रा है बाकी तो बीज के पड़ाव है इसको जानने के लिए पंच कोश एक बड़ा साधन है इसलिए अन्नमे कोश रुपी सरीर के ज्यान से इसके निरुक्ता से ही हम सारे संसार को जान करके फिर सुख और आनन्द को प्राप्ट कर सकते हैं इसलिए शास्त्र में कहा अन्नाद भूतानी जायंते चातान्यननेन बर्धानते अध्यते अत्तीच भूतानी तस्माद अन्नम तद उच्यत इति तस्माद वा एतस्माद अन्नरसम आयत यह तैत्तरियोपनिशद में है यहां क्रमस कोशों का जो वीवरण है वो प्रस्टूत है तो किस तरह से यह तो जयसे हमने आगाना आप हम इसको क्यों किसे हैं क्रमस कोषों का वीवरण को हम समझें इसको जाने कि कैसे हैं फिर ये कोश तो इसकी हम प्रसुत कर रहे हैं अभी आपको कि जैसे की पहला जैसे में ने कहा कि अन्नमय कोश अन्नमय कोश की रचना किस से हुई है इसकी सरीर की रचना अन्न से हुई है इसलिए अन्नमय कोश कहा है अन्यमे कोश का संबंद प्रिथिवी से है, क्योंकि वह सबसे स्थूल है, अन्य की उत्पत्ति प्रिथिवी से होती है, अन्य से स्थूल देह का निर्मान होता है, आतहा सरीर के स्वास्थे या रोग का संबंद है वो अन्यमे कोश से ही है, यानि देह से है, यानि प्रिथिव बनी है इसलिए प्रिथिवी के उषदियों से ही दिया ठीक होटा है तो अन्नमयकोष के लिए शुद्ध करने के लिए जरूरी उचित आहर विहार या शोधन की शटकर्मा अधिक क्रियाएं और फिर मुद्रा है आसन है इन सब के अभ्यास से जो है ना शरी को शुडोल इससे इसको सहग सहता मिलेगा तो इसलिए यह हुआ अन्नमयकोष दूसरा जो मैं बात कर रहा हूं प्राणमयकोष के संदर्म में जो प्राणमयकोष है वो इस थुल शरीर से सुक्ष्म है जिसको हम प्राणिक शरीर भी कहते हैं या उसको प्राणमयकोष भी कहते हैं जो प प्राण में कोश्च में आपको प्रान को है। तो देह के शक्ति वह उर्जा का श्रोत जो है प्राण में कोश है इसी तरह से पूरा ब्रह्मान का जो वायू तत्व है शरी के अंदर जो ब्रह्मान में जो वायू वायू दिखाई देता है वो जब शरी के अंदर जाता है तो प्राण की रूप में काम करना शुरू कर देता वो सर्वगत होते हूए भी सब जगण जब है तो भी देह में स्थित है उते हुए इसको प्राण कहते हैं तो प्राण प्राण क की विश्ये में हमने पहले थोड़ी चरचा की कि प्राण मुख्य रूप से 5 गटक हैं प्राण आपान, समान, उदान और व्यान इसके पांच उपगटक भी हैं जिसको हम नाग, कूर्म, क्रिकल, देवधत्त और धनजय कहते हैं तो इस तरह से प्राण में कोश्के पांच मुख्य घटकों का विवर्ण जो है उनको हमको थोड़ा जानना भी बहुत जरूरी है थोड़ा सा हमने पहले प्राणों की चर्चा की थी जब हमने वात्पित कफ की बात की थी तो फिर मैं दुबारा थोड़ा सा आपको बताने का प्रयास करता हूँ प्रान उसको कहते हैं जो देह गत जो प्रान है न जो शुद्ध वायू है या उनका जो धारण भी करता है उसको अपान कहा जाता है समान उसको कहते हैं वो जो वायू है देह में अन्न, जल, रस, अरक्त आदी धावतों में जो हम बदलता रहता है जो खाए हो अन्न को परणित कराता है उसको समान कहते है उदान उसको कहते हैं कि राद को सोते समय गाड द्राम है जीव को विशाम दिलाता है आनंद कुपर दान करता है शुब अशुब कर्मों की सुख, दुख की प्राप्ति जो उदान वायू के द्वारा ही होती है आप इसको समझें फिर व्यान वायू के रूप में संपून देह में व्याप्त हो करके चेश्टा आदी जो भी हम कारे करते हैं रस धातु आदी का निर्मान करना पूरे शरीर में फैलाने का काम है यह पांच प्रवान करते हैं तो इसी तरह से पांच उपप्राणों का जो कारे हैं जैसे आप इसको समझी है कि इनके जो मुखे स्थान है इनके जो मुखे काम है हम उसकी थोड़ी चर्चा कर लेते हैं क्योंकि आपने देखा कि पांच प्राण जो है वह क्या क्या करते हैं तो जो पांच जो प्राणों में से प्राण कहां रहता है यह मुख से लेकर के हिर्दय तक रह गी हमारे दिल से लेकर कि हमारी नाभी तक कि जो स्थान कि अपान को पेफ़ान करना अप्आ나िका इसका स्थानी कै마 बहुचन को पच थान है्यों कि सब सब एंद कर आ widen करना कि अमरे पर का इसे मल मुट्र ऐर्य का ब्रकाज ब्यूं सर्जन विसर्जन कमर तक आंगों को गति में वैंने का काम यह सब काम अपान वायू का है, फिर यह कहा व्यान, व्यान का जो काम किया, इसका तत्त की रुप में कहा है, जल प्रधान तत्त वाला है, पर इसका जो स्थान है, सारे शरीर में यहां काम करता है, सब नीचे से लेकर के उपर तक, सारे बाकि जो चार जो प्राण प्राण काम करता रहता है. जो पांच उपप्रान कहा झुढाग है पुं को प्रिफी पी कूर्म का उसका काम बढ़ने के बाद में भी ये प्राण लास्त तक काम करता है उसका नाम है धनन जय इनकी धनन जय प्राण एक ऐसा है कि मरने के बाद में जो सरीर को सडने नहीं देता है वह काम आपका धननजय प्राण का काम है इस तरह से हमने अभी समझा कि जो हमारा पंच कोश है पंच कोश में अन्न मैं कोश, अन्न मैं कोश के बाद में प्राण मैं कोश, प्राण मैं कोश के पांच पंच प्राण, पांच जो कारे हैं इनका जो इस्थान है हमने उनको समझा अभी बाकी और हैं हमारा मनों में कोश है विज्ञान में कोश है आनन्द में कोश है इसकी चर्चा करेंगे तो आज आप इसको समझे प्रान को समझे अन्य में कोश को समझे कल फिर यानि अगली कड़ी में इन विश्यों को ले करके हम होंगे आपकी वीष तब तक आप मुझे दीजी विधा ओग।